नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे gramstrong यूट्यूब चैनल में। आज हमारे साथ जुड़े हुए हैं ex air force officer Karamveer Singh ji, जो आज के समय में मुर्गी पालन कर रहे हैं और वो काफी सफल हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। तो करमवीर सिंह जी, आप अपने बारे में हमें थोड़ा बताइएगा।
अ, मैं अ, करमवीर सिंह, गांव मौजपुर, तहसील अनूपशहर, जिला बुलंदशहर, आपके साथ में हूँ और मैं अपने बारे में बताता हूँ। मैं 19 साल कुछ महीने एयरफोर्स में सर्विस दे चुका हूँ। उसके बाद अपना मेरा बिजनेस है और साथ में एक ये poultry farm का भी एक ग्रामीण क्षेत्र में काम शुरू किया हुआ है। इसको देसी उस फॉर्म में शुरू किया था, 2 साल पूरे हो चुके हैं अभी तक इसको।
सर, आप इतने साल एयरफोर्स में काम किए, उसके बाद फिर आपके दिमाग में ये कैसे आया कि आपको मुर्गी पालन ही क्यों करना है?
बताता हूँ, हम जब छोटे थे, पढ़ते थे उस टाइम पे, सम एटीज़ के टाइम पे, तो हमारे यहाँ पे करीब 20-25 के एक संख्या में मुर्गियाँ रहती थी, desi murgi.
अच्छा।
तो उनको जब हम पाल रहे थे तो उनके ऊपर कोई हमारा विशेष खर्चा नहीं होता था और कोई उसको ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती थी। मतलब वो आ, बड़े थोड़े से ध्यान में और थोड़े से उसी से हो जाती थी, ग्रो हो जाती आराम से।
अच्छा।
तो कोरोना के टाइम पे क्या हुआ, हम सब ऐसे ठाली बैठे हुए थे, कुछ काम धाम ऐसा था नहीं करने के लिए, ऑफिस सारे बंद हो चुके थे। तो हमने फिर क्या किया, 600 आर आई आर का और करीब 700-800 एफ एफ जी का बच्चा लेके आए हम। और एक मेरे पास में 1400 स्क्वायर फीट का शेड था, टीन का बना हुआ, तो हमने उसको उसमें पालना शुरू कर दिया।
अच्छा।
जैसे ही कोरोना थोड़ा सा और रिलैक्स हुआ तो हमारा बड़े आराम से हमारा, मैं भी आना जाना शुरू हो गया और चल पड़ा बढ़िया।
अच्छा।
तो फिर नेक्स्ट ईयर हमने थोड़ा सा और बड़ा किया, तो हमने 2 सेट बनाए, एक 25 स्क्वायर फीट का और एक 4500 स्क्वायर फीट का।
अच्छा।
तो हमने फिर इसमें देसी का ही सारा कर दिया।
अच्छा।
और रोटेशन बेसिस पे ये है कि अब मॉर्निंग में 1-2 घंटे का टाइम लगता है और शाम को भी फिर 2-3 घंटे की केयर में आराम से इनका हो जाता है। बाकी देखो फ्री रेंज में काफ़ी एरिया है मेरे पीछे, तो सुबह ये फ्री रेंज में निकल जाती हैं, शाम को टाइम जब होता है इनका अपने आप अंदर आ जाती हैं और इनका दाना पानी जो भी है वो रख देते हैं ये लोग, सब साफ सफाई कर देते हैं।
अच्छा।
तो मतलब कोई विशेष स्पेसिफिक केयर नहीं चाहिए होती है, इसलिए हमने ये सोचा कि ये ही ठीक है।
अच्छा सर। जब आपने मुर्गी पालन शुरुआत किया तो इस पे करने में आपको क्या-क्या चुनौतियों का सामना करना पड़ा?
हम्म हम्म। चुनौती इसमें सबसे ज्यादा ये होती है कि जैसे आप इसको लेके आते हो तो इसके बारे में थोड़ा सा इसके साथ में पहचान करना, इसको क्या-क्या बीमारियां हो सकती हैं उसके बारे में नॉलेज रखना, और इसके फीड के लिए तैयारी करना, वो दो तीन चीजें इंपॉर्टेंट हैं जब ये बच्चा होता है। और जैसे बड़ा हो रहा होता है तो इस टाइम फिर सेल का प्रोसेस आपको डिफाइन करना होता है कि सेल किस पॉइंट पे आप करना चाहेंगे इसको। तो ये थोड़ा चैलेंज होता है, स्पेशली डेवलप करना और सेल का चैनल क्रिएट करना अपने लिए।
बिल्कुल बिल्कुल। सर, आप जो desi murgi का पालन कर रहे हैं, इसमें सबसे अच्छा ब्रीड कौन सा होता है? अगर कोई इसका बिजनेस करना चाहे तो कौन से ब्रीड के ऊपर काम करना चाहिए?
जी देखो, इसमें कई सारी ब्रीड हैं और सबके अपने स्पेसिफिक फायदे हैं। जैसे मैं बात करता हूँ एग पॉइंट ऑफ व्यू से, एग पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे बेस्ट हम मानते हैं देसी में आर आई आर को, लेकिन उसका वजन कम होता है तो एंड टाइम में जब हम उसको सेल कर रहे होते हैं या मुर्गा सेल करना होता है तो उसमें वेट थोड़ा कम रहता है।
अच्छा।
अब उसी बात को हम लेके जाएं, जो प्लस पॉइंट है वो एफ एफ जी एक स्पीस है, उसमें वजन मतलब हैवी वेट मुर्गे और मुर्गियां होती हैं, तो अंडा थोड़ा कम होता है आर आई आर से, लेकिन वेट ज्यादा होता है, तो एंड टाइम में उसका सेल अच्छा होता है।
अच्छा।
फिर आपकी कोई भी जाति या मुर्गी पकड़ने को जो जितना जल्दी ग्रोन अप हो जाएगा सेल के लिए उतना जल्दी अवेलेबल होगा। तो सारे देखें तो हम एक ऑन एंड एवरेज मुझे सबसे बेस्ट लगता है एफ एफ जी।
बिल्कुल।
फास्ट ग्रोइंग है, ड्यूअल पर्पस का है, हैवी वेट होता है और अंडे भी बड़े देता है। अराउंड sixty to sixty five gram का अंडा आराम से मिलता है इसमें से हमको।
अच्छा।
अगर आपकी मुर्गी छः सात महीने की हो चुकी है तो पैंसठ अड़सठ ग्राम तक का अंडा दे देती है। तो मुझे एफ एफ जी में ज़्यादा प्रेफर करता हूँ बाकी के कंपैरिजन में।
अच्छा।
और कैसी भी टेरेन हो उसमें रह लेती है आराम से, गर्मी हो सर्दी हो बारिश हो।
अच्छा सर। सर, desi murgi पालने में सबसे ज्यादा फायदा किसमें है, मुर्गी में या अंडे में?
आ, देखो, जब तक आप मुर्गी को अंडे पर मुर्गी चल रही है और हेल्दी है तो अंडा देने दो, और जैसे ही अंडा आपको लगता है मार्केट कम हो रहा है अंडे का या मुर्गी कम अंडा दे पा रही है, तो एफ एफ जी में ऑन एन एवरेज थ्री के जी के वेट पे मुर्गी रहती है।
अच्छा।
तो कितना भी वर्स्ट कंडीशन में आए तो भी थ्री के जी वेट बहुत होता है बेचने के लिए, कम नहीं होता।
अच्छा। बिल्कुल।
उस टाइम उसको बेच दो, कैश क्रॉप है, जब बेचोगे तब पैसा मिलेगा। तो दोनों पर्पज में रखो, जब तक अंडा दे रही अंडा दिलवाओ, और जैसे ही अंडा देने का टाइम थोड़ा कम लग रहा है, सेल थोड़ी ड्रिप हो रही है, तो मुर्गी बेच दो। जी
अगर कोई किसान भाई हमारे desi murgi के ऊपर बिजनेस करना चाहें, इस पे लगभग कितना खर्च आएगा और कितने मुर्गी से शुरू कर सकते हैं?
देखो, आप, आप दस से कर लो, पचास से कर लो, सौ से कर लो, ऑन एंड एवरेज एक मुर्गी को जब तक आप एग पे लेके आते हो अराउंड एक बच्चे पे एग तक आने तक तीन सौ रुपये करीब खर्चा हो चुका होता है एक मुर्गी पे। हाँ, लेकिन अगर आप इसको अंडा देने से पहले ही सेल करना चाहते हो तो जैसे ही इस पर तुम्हारा दो सौ रुपये खर्चा हो रहा है तब तक आप उसको बेच सकते हो, ठीक है।
अच्छा।
तब भी आप एक इस पे करीब तीस परसेंट का प्रॉफिट आराम से लेके जा सकते हो बेच के।
अच्छा।
तो ये ऐसा है जैसी 20-25 दिन का हो गया तो आप इसको सेल पे रख सकते हो। इसको 250 ग्राम का सेल कर दो, 400 ग्राम का सेल कर दो, 500 ग्राम का सेल कर दो, 1 केजी का सेल कर दो। और अंडा लेने के टाइम पे आप अंडा लेते रहो, जब अंडा देना बंद कर देगी तो करीब 2.5 से 3 किलो का वेट होगा तब सेल कर दो। और मेरे पास में 2 साल वाली भी मुर्गियां हैं जो 2 साल से हैं मेरे पास में, even they are still in very healthy condition और they are laying egg on regular basis.
अच्छा। Okay.
On average 5 egg 6 egg per week में दे देती है, 5 एग तो देती है। नहीं, एक मुर्गी 300 रुपए का इन्वेस्टमेंट करके अंडा देना चालू कर देती है इसको, इंक्लूडिंग इट्स ओन कॉस्ट।
अच्छा जी, अच्छा।
हाँ, 300 रुपये इन्वेस्ट करना पड़ेगा एक मुर्गी को अंडे देने तक ले जाने के लिए। और जब वो मुर्गी बेचोगे तो 300 रुपए की वो असेट्स होती है आपकी, more than 300 rupees assets होता है।
अच्छा।
तो आप ये सोचो कि 300 रुपये खर्च हो गया, ऐसा नहीं है।
अच्छा जी।
300 रुपए की मुर्गी तो ऑलरेडी है, जो अंडा देगी वो आपको बेसिकली एक मशीन की तरह देगी, जितना इनपुट है उतना अंडा दे देगी वो। 300 रुपये आपका असेट्स जमा है, कभी भी बेच लो उसे, वो आपका बेसिकली एक लाइव असेट्स होता है।
दोस्तों, अगर आप poultry farming business शुरू करना चाहते हैं तो आप हमारे वेबसाइट टूल्सविला डॉट कॉम से पोल्ट्री रिलेटेड इक्विपमेंट सबसे बेस्ट प्राइस में खरीद सकते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, यह है ड्रिंकर। आप अपने poultry farm में ड्रिंकर यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपकी मुर्गियों को लगातार पानी मिलती रहती है और वो डिहाइड्रेशन से बच सकते हैं। यह है फीडर। फीडर में आप अपने फार्म की मुर्गियों को फीड दे सकते हैं, इससे फीड बर्बाद नहीं होती है और जितना फीड चाहिए उतना ही दे सकते हैं। यह है ब्रूडर। सर्दी में आप अपने poultry farm के टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए ब्रूडर इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारे वेबसाइट में इलेक्ट्रिक और गैस ऑपरेटेड ब्रूडर दोनों ही आपको मिल जाएंगे। यह है पैलेट मशीन। इस मशीन से आप अपने घर में poultry farm के लिए फीड बना सकते हैं, जिससे आपका फीड का खर्चा बचेगा।
अगर कोई किसान भाई मुर्गी पालन शुरू करते हैं तो अधिकतर हमने देखा है कि जो शेड मैनेजमेंट वो करते हैं उनमें गलती करते हैं।
जी
तो आपसे मैं ये जानना चाहूँगा, वो शेड मैनेजमेंट को किस प्रकार से हम मैनेज करें, किस प्रकार से उसको शुरू कर सकते हैं?
जी, ओके। जो शेड मैनेजमेंट होता है उसमें दो चीज इंपॉर्टेंट है, एक तो हवादार हो और गीला ना होता हो, ठीक है।
अच्छा। ओके।
तो दो चीज का ध्यान रखो, गीले होने के लिए सूखा मिट्टी होता है या रेत होता है वो उसमें रखें, और थोड़ा जमीन से ऊंचा बनाएं ताकि हवा इजीली आती रहे, कोई ऐसा दूसरा घर साइड में ना हो या कोई ऐसी आ, क्या बोलते हैं जिससे अपोजिट वो में धूप आती हो। जैसे हम बात करते हैं आपने शेड ऐसा बना दिया कि सुबह की भी धूप गर्मी देती है, शाम की भी गर्मी देती है, तो इनकी थोड़ी प्रॉब्लम होगी।
बिल्कुल।
तो सूरज के फ्लो से बनाएं, मतलब पूरा पश्चिम को साइड रखें। और अगर ऐसा पॉसिबल ना हो, आपकी जमीन ऐसी नहीं है, तो एटलीस्ट ऐसे पेड़ लगा लें साथ में जो 4-5 फुट की हाइट के हों, तो उनसे ठंडक मिलती रहेगी।
और अंदर ठंडक ठंडी हवा बनी रहेगी।
अच्छा।
वेंटिलेटेड तो होना ही चाहिए। और कुत्ते बिल्लियों के उससे थोड़ा सा ऐसा हो कि वो ना घुसे अंदर, क्योंकि वो इनको मार भी देते हैं और उनको शौक भी होता है, उससे भी मर जाते हैं। एक को तो मारेगा, चार साथ में मर जाएंगे। तो जो प्रीडेटर्स होते हैं एनिमल्स, उनसे बचाव का शेड हो, ये सफिशिएंट है।
अच्छा।
और कम से कम 10 से 12 फुट की हाइट हो, जो अंदर की हवा गर्म ना हो। इनके लिए इतना ही चाहिए, उससे ज़्यादा चाहिए नहीं। और पीने के पानी का इंतजाम रखो इनके लिए कि पानी पीने के लिए हो, क्योंकि ये दाना तो कहीं से भी खा लेता है चुप के, लेकिन पानी पीने के लिए चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो पीने के पानी की व्यवस्था अंदर भी हो बाहर भी हो।
बिल्कुल सर।
बाकी इसको ज़्यादा कोई इतना फैंसी या बहुत कॉस्टली वाला सेट नहीं चाहिए, मतलब बेसिक जो नीड्स हैं वो पूरी कर दो आप इनकी बस, उसमें आराम से रह लेगी।
अच्छा। अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल। कि आप मुझे ये बताइए कि इसमें कौन सी बीमारियां होने का ज़्यादा डर होता है और वैक्सीनेशन लेना पड़े तो उस पर कितना खर्च आता है?
जी जी। आ, मैं बताता हूँ, जैसे ही बच्चा आता है हमारा डे वन का, तो उसमें एक वो मल्टीविटामिन का एक ऑलरेडी वो इंजेक्शन दे के हमको भेजते हैं, ठीक है।
अच्छा।
फाइव डेज के बाद में हम इसको एक वैक्सीनेशन देते हैं, और एक फिफ्टीन डेज पे देते हैं और एक ट्वेंटी वन डेज पे देते हैं। जो फाइव डेज का वैक्सीनेशन है वो बेसिकली होता है इसका लसोटा का, और एक होता है इसका ये क्या रानी खेत का।
ओके।
तो रानी खेत का पाँच दिन पे दे दिया, फिर एक लसोटा दे दिया, फिर एक इसका बूस्टर डोज दे दिया ट्वेंटी वन डेज पे। तीन इसको आप वैक्सीनेशन दे दो, उसके बाद इसे कोई वैक्सीनेशन की फिर जरूरत नहीं होती है। अगर आपको लेइंग के लिए रखना है तो फिर इसको आप रिपीट करेंगे सिक्स मंथ के बाद में।
हम्म।
और अगर आपका फार्म गीला नहीं है नीचे से, दिन में ये कहीं भी कीचड़ में घूमे या बारिश में भीगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर फार्म आपका गीला है नीचे तो इनको फिर सीआरडी होती है एक बीमारी, उसके आने के चांसेस बन जाते हैं। अमीबायसिस होती है, उसके आने के बनने के चांसेस हो जाते हैं कि ये इनके अंदर इन्फेक्शन हो जाएगा बैक्टीरियल, तो इनका जो बीट होता है वो येलो इस टाइप बन जाएगा, ब्लड आना शुरू हो जाएगा। ये सब चीज़ें जब शुरू होती हैं जब आपका फार्म अंदर से जो शेड है वो गीला हो जाए या उसमें बैक्टीरिया डेवलप हो जाए, तो उसकी साफ सफाई आप बारिश के टाइम पे स्पेशली ध्यान दें, गीला ना हो।
बिल्कुल। अच्छा।
और चूने का इनका आप स्प्रे उस पर पक्का कर वो चूना बखेरते रहें साइडों में, स्पेशली जो बाहर से बैक्टीरिया वगैरह आती हैं वो उसमें अपना अंडा ना रखें, तो उसमें अंडा रखने से क्या है इनके अंदर इन्फेक्शन फैलना शुरू हो जाएगा। तो बेसिकली जो इन्फेक्टेड डिसीज है और वाटर बॉर्न डिसीज है उनसे बचा कर रखो, बाकी इसमें कोई बीमारी नहीं आती। इतना इसका इम्यूनिटी पावर अच्छी होती है।
अच्छा।
तो बाकी जो नॉर्मल पोल्ट्री उसमें आती हैं ये वाइट वाले इसमें ब्रॉयलर में, वो इनमें कुछ भी नहीं आता ऐसा, क्योंकि ये इतना स्ट्रांग हो जाता है बाहर रह के कि वो बीमारियां इन पर कुछ बिगाड़ती नहीं है इसका।
बिल्कुल।
वैक्सीनेशन जरूरी है, वो जरूर करवा कर रखें, लसोटा का और इसका एफ वन रानी खेत बोलते हैं इसको। और उसका ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता है, एक थाउजेंड बोतल, थाउजेंड उसकी बोतल आती है, इसमें थाउजेंड ड्रॉप होती हैं, वो बोतल करीब तीन सौ चार सौ रुपये का मिलता है एक इंजेक्शन, तो उसको पानी में डाल के आप इजीली दे सकते हैं।
ओके।
उसमें दोनों वर्जन आते हैं, पानी का भी आता है, इंजेक्टेबल भी आता है, जो आप प्रेफर करें वो आप लें और आपका बर्ड बिल्कुल हेल्थी रहेगा, बढ़िया, बिना किसी प्रॉब्लम के। जी
सर जैसे कि हमने देखा है कि हमारे किसान भाई मुर्गी पालन कर लेते हैं, पर उन्हें समझ नहीं आता है कि उसकी मार्केटिंग कैसे करें और सेल कैसे करें, तो इसके बारे में थोड़ा डिटेल बताइएगा।
जी। मार्केटिंग देखो इसका ऐसा है, देसी है ये सब, जो नॉनवेज खाने वाले थे उनको पता है कि देसी का मीट ब्रॉयलर के मुकाबले अच्छा होता है। अब किसी को पता कैसे चलेगा आपके यहाँ पे देसी बर्ड है या आप अंडे आपके पास देसी अंडे हैं।
बिल्कुल।
एक तो सबसे पहले जो आपके जान पहचान के लोग हैं उनको आप इस चीज़ के बारे में बताओ कि मेरे यहाँ पे बर्ड हैं। आपके जो आसपास के एरिया है, रोड पे जो है, उनके पास में आप एक पोस्टर चिपका दें छोटा का भी यहाँ पे देसी मुर्गे मिलते हैं, देसी अंडे मिलते हैं। या भी तो बहुत अच्छा है, आप यूट्यूब पर डाल सकते हैं, आप अपना चैनल क्रिएट करके आप फेसबुक पर डाल सकते हैं, इंस्टाग्राम पर डाल सकते हैं।
बिल्कुल।
तो इसका बेसिकली एडवर्टाइजमेंट आपको उस तरह से करना पड़ेगा, जैसे माउथ टू माउथ बोलते हैं वो है, या छोटे से आपके लोकल एरिया में न्यूज़पेपर होता है उसमें पैम्पलेट छपा कर डलवा दें एक दिन या वीक में डलवा दें, तो आपके पास में इस चीज़ का शुरू हो जाएगा।
बिल्कुल।
या आपके पास में जो कटर होते हैं आपके एरिया में, उनके यहाँ जाके मुर्गा दे के आए कि भाई मेरा मुर्गा है आप रखो और बिक जाएगा बताना, तो वो खड़ा रहेगा मुर्गा उसके यहाँ पे, तो डेफिनेटली लोगों की क्यूरियोसिटी होती है कि कहाँ से लाए हो, तब उसको बोलो भाई ये एड्रेस है इसका।
बिल्कुल। अच्छा।
तो उस तरह से आप अपने एरिया में, निस एरिया बोलते हैं इसको, जो अपना लोकल मार्केट होता है, उसमें आप शुरू कर सकते हैं इसकी मार्केटिंग उस तरह से।
अच्छा।
थोड़ी सी मेहनत होती है, पर एक बार आपने मार्केट बना लिया, they will come to know भाई ये इस जगह मिलता है, तो वो प्रॉब्लम आपकी नहीं होगी फिर।
अच्छा।
और थोड़ा ज़्यादा है तो फिर आप जो आपके एजेंट होते हैं उनसे बात कर सकते हैं, जो मुर्गे उठाने वाले लोग होते हैं वो आराम से इजीली लेके जाएंगे।
आप जो मुर्गी पालन कर रहे हैं सर, उसमें ऑन एन एवरेज कितना प्रॉफिट जनरेट करते हैं?
देखो इसमें हम बात करते हैं जो भी आप इनपुट डाल रहे हैं उसका तीस परसेंट तो फिक्स लेके चलो। आप अगर उसको इमीडिएट सेल पर डाल देते हैं तो तीन से चार महीने के अंदर, अगर आप अंडे पे लेके जाते हैं तो ये आपका प्रॉफिट है, that will keep and continue without any further investment at the rate of thirty percent.
अच्छा। अच्छा।
जैसे आप मुर्गियां अंडे पे आ गई तो मुर्गियां तो अंडा देती रहेंगी, वो आपका फिफ्टी परसेंट उस पर खर्चे में चलता रहेगा जो आपका रनिंग कॉस्ट होगी। और जो मुर्गी जिस दिन बेचोगे उस दिन आपका जो असेट्स तीन रुपए ती, तीन सौ रुपये जो आपने लगाए थे वो जिस दिन जाएगी उस दिन वो तीन सौ रुपये दे के जाएगी आप।
बिल्कुल।
तो आप ये कर कह सकते हो कि जो आपने असेट्स इन्वेस्ट कर दिया उसका थर्टी परसेंट रिकरिंग प्रॉफिट आपको मिलता रहेगा।
अच्छा। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल में आने के लिए, हमें अपना कीमती समय देने के लिए।
जी।
आशा करते हैं कि हमारे दर्शकों को जो भी डाउट्स थे वो सारे क्लियर हो जाएं।
जी।
और सर आपको नमस्कार और वापस से हमारे gramstrong टीम के ओर से बहुत बहुत धन्यवाद।
जी। नमस्कार। Thank you, thank you very much.